महतारी वंदन योजना का हितग्राही पंजीयन फॉर्म आपको कैसे भरना है, चलिए इस वीडियो में जानते हैं। तो आवेदन स्थान में आप अपने गांव का नाम, अपने शहर का नाम, अपने कस्बे का नाम भर सकते हैं, जैसे ग्राम पंचायत, नगर पंचायत, इस तरह से आप अपने यहाँ पर आपको नाम लिख देना है। उसके बाद आप जिस भी दिनांक में फॉर्म भर रहे हैं उस दिनांक को यहाँ पर आपको दर्ज करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर व्यक्तिगत जानकारी देनी है। तो व्यक्तिगत जानकारी में चलिए देखते हैं। आवेदिका का प्रकार, तो जो सही है उस पर टिक लगाएं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर विवाहित, विधवा, परित्याग, तलाकशुदा, तो यहाँ पर सभी लोगों को यहाँ पर इस योजना का लाभ दिया जा रहा है। तो आप यहाँ पर जिस भी कैटेगरी के अंदर आते हैं उसका यहाँ पर आपको फॉर्म भर लेना है। तो जैसा कि मैं यहाँ पर विवाहित महिला के लिए फॉर्म भर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर इसमें टिक लगा दूंगा और यहाँ पर आधार कार्ड के अनुसार आपको यहाँ पर अपना नाम लिख देना है। उसके बाद पति का नाम, तो आधार कार्ड में और जो भी दस्तावेज है उसमें जो भी पति का नाम है उसको सही सही आपको यहाँ पर दर्ज कर देना है। उसके बाद आवेदिका के पिता का नाम पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर महिला जो फॉर्म भर रही है उनके पिता का नाम यहाँ पर डालना है। तो यहाँ पर आप इसको आसानी से भर सकते हैं। उसके बाद आवेदिका की जन्म तिथि, तो आवेदिका की जो जन्म तिथि आधार कार्ड में, पैन कार्ड में जो भी दस्तावेज प्रस्तुत कर रही हैं, छठवें ऑप्शन में आपको जन्म तिथि का सत्यापन हेतु दस्तावेज देना है, मतलब संलग्न करना है और उसको टिक लगाना है। तो यहाँ पर आप जन्म प्रमाण पत्र की जगह पे अपना दसवीं की अंक सूची दे सकते हैं जिसमें आपका जन्म प्रमाण पत्र अंकित होता है। उसके बाद पैन कार्ड दे सकते हैं, मतदाता परिचय पत्र दे सकते हैं, जन्म प्रमाण पत्र दे सकते हैं, तो और या फिर ड्राइविंग लाइसेंस या फिर स्कूल का जो दाखिला खारिज है वो दे सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे जो आसान वाला जो आपके पास दस्तावेज जो सबके पास मौजूद होता है पैन कार्ड, अगर आपके पास नहीं है तो दो घंटे में आप आसानी से अपने नजदीकी सीएससी सेंटर में पैन कार्ड बना सकते हैं और उसको संलग्न कर सकते हैं। उसके बाद सातवें नंबर पर है आवेदिका की जाति। सातवें नंबर पर आवेदिका की जाति आपको दर्ज कर देनी है, जो भी जाति से आप आते हैं उसका यहाँ पर नाम लिख देना है। उसके बाद वर्ग, जैसे जो जाति है, जैसे यहाँ पर तेली है तो ये पिछड़ा वर्ग में आता है, उसी तरह से जो भी आप जिस भी जाति से हैं वहाँ पर अपना नाम लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप सामान्य या फिर पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, जिस भी वर्ग से आप आपको सावधानी पूर्वक यहाँ पर उसको दर्ज कर देना है। तो जो आवेदक हैं वो अगर पिछड़ी जनजाति से हैं तो यहाँ पर आपको जरूर यहाँ पर उसको दर्ज करना है, हाँ या नहीं में आपको उत्तर देना है। तो यहाँ पर तो हमारे इस फॉर्म के संबंध में यहाँ पर नहीं है तो मैं यहाँ पे नहीं में क्लिक कर देता, टिक लगा देता हूँ। तो अगर नौवें नंबर पे यदि यहाँ पर आप हाँ लिखेंगे तो नौवें नंबर पे यहाँ पर आपको बताना है कि आप किस पिछड़ी जाति से हैं। दसवें नंबर पर है आवेदिका का स्थायी पता, मतलब जो महिला फॉर्म भर रही है उनका पूरा स्थायी पता आपको यहाँ पर दर्ज करना है, मकान नंबर, वार्ड नंबर, जो भी आपके आधार कार्ड में दर्ज है उसके अनुसार। उसके बाद राज्य पूछा जा रहा है तो यहाँ पर आपको राज्य का नाम लिख देना है। तो उसके बाद राज्य पूछा जा रहा है, छत्तीसगढ़ राज्य का जिला पूछा जा रहा है तो यहाँ पर जिला में आपको लिख देना है आप जिस जिले से हैं। उसके बाद ब्लॉक या पंचायत पूछा जा रहा है, ब्लॉक या पंचायत का नाम लिख सकते हैं, अपने ग्राम पंचायत का नाम लिख सकते हैं या फिर अपने ब्लॉक का नाम लिख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ब्लॉक का नाम दर्ज कर दिया है।
उसके बाद वार्ड क्रमांक और ग्राम, तो यहाँ पर मैंने ग्राम का भी नाम लिख दिया है। उसके बाद आपको लिखना है वार्ड क्रमांक और ग्राम, तो वहाँ पर आप वार्ड क्रमांक या फिर ग्राम में से कोई भी एक लिख सकते हैं। उसके बाद आंगनबाड़ी केंद्र का नाम, तो यहाँ पर आंगनबाड़ी केंद्र का नाम आप लिख सकते हैं। अगर आपको आंगनबाड़ी केंद्र के बारे में नहीं पता है तो आप आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को सीधे संपर्क कर सकते हैं, उनसे पूछ सकते हैं आपका जो केंद्र है वो उसका क्या नाम है और उसका जो आंगनबाड़ी का कोड होता है एक, तो वो कोड को आपको यहाँ पर सावधानीपूर्वक पूछ करके भर लेना है। उसके बाद आवेदिका मतलब जो महिला यहाँ पर आवेदन कर रही है उनका आधार कार्ड यहाँ पर आपको लिख देना है, जो आपको इसके फोटोकॉपी में भी संलग्न करना है। तो इसको एकदम सावधानी से आप भरेंगे। उसके बाद आवेदिका के पति का आधार कार्ड यहाँ पर आपको दर्ज करना है और उसको संलग्न करना है। तो यहाँ पर आधार कार्ड अपने पति का यहाँ पर आप दर्ज कर सकते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें कहा गया कि मैं इस फॉर्म के साथ अपना आधार कार्ड प्रस्तुत जमा कर रही हूँ और स्वेच्छा से महिला एवं बाल विकास विभाग छत्तीसगढ़ को सहमति देती हूँ कि मेरा आधार विवरण का उपयोग मुझे प्रमाणित करने और महतारी वंदन योजना का लाभ देने के लिए किया जा सकता है। उसके बाद आप सीधा अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर दर्ज कर सकते हैं, जो आपको सही सही दर्ज करना है बिल्कुल ही, जिससे आपको भविष्य में अगर इस फॉर्म के संबंध में संपर्क किया जा सके तो आप मौजूद रहें। वैकल्पिक दूरभाष नंबर यहाँ पर आपको जरूर दर्ज करना चाहिए, जैसे कि आपका नंबर किसी वक्त अगर नहीं लग पाया कॉल इसमें या फिर संपर्क नहीं हो पाया तो इस वैकल्पिक नंबर पर फ़ोन लगाया जा सकता है। उसके बाद आपने यहाँ पर, उसके बाद आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक डेमो के लिए एक फ़ोटो लगाया हुआ है। तो इस तरह से आपको महिला की एक साफ़ सुथरी फ़ोटो यहाँ पर अच्छे से लगा देनी है। ध्यान रहे कि ये फ़ोटो बहुत ही अच्छा होना चाहिए, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसका फ़ोटो एक खिंचवा लें और उसके बाद यहाँ पर लगा दें। अगले पेज पे आप जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आवेदिका का पैन कार्ड नंबर, ये वैकल्पिक दस्तावेज है जिसको आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि आपको जन्म प्रमाण पत्र अपना सत्यापन करना है तो आप अपना पैन कार्ड आसानी से दे सकते हैं, जिससे आपका जन्म प्रमाण पत्र सत्यापित हो जाएगा। तो इस वाले डॉक्यूमेंट को आप जरूर डालिए। तो यहाँ पर अपना पैन नंबर डाल सकते हैं, वो भी कैपिटल लेटर में रहेगा, साफ सुथरा आपको डालना है ये पैन नंबर। उसके बाद चौदह नंबर में है हमारा राशन कार्ड क्रमांक, ये भी वैकल्पिक दस्तावेज है जिसको आप दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि आप जो भी जानकारी आपके पास है उसको ज़रूर दीजिए। तो यहाँ पर आप राशन कार्ड का नंबर आसानी से भर सकते हैं। उसके बाद इसमें जो मुखिया है राशन कार्ड में, वो मुखिया का नाम यहाँ पर आप दर्ज कर देंगे। इसके बाद पंद्रह नंबर में आवेदिका के पति का पैन कार्ड क्रमांक, तो यहाँ पर आवेदिका के पति का पैन कार्ड क्रमांक यहाँ पर आपको दर्ज करना है, जो बहुत ही जरूरी है यहाँ पर, लेकिन वैकल्पिक दस्तावेज के रूप में यहाँ पे दिखाया गया है, लेकिन ये बहुत ही जरूरी दस्तावेज है। अगर आप ये नहीं देते हैं तो आपको इस योजना का लाभ लेने के लिए हो सकती है कुछ परेशानी हो जाए, क्योंकि इसके नियम में ये बताया गया है आवेदिका का जो पति का पैन कार्ड है अनिवार्य इसलिए मैं बोलना चाह रहा हूँ क्योंकि इसमें आयकर दाता अगर आपके पति हैं तो इस योजना का लाभ आपको नहीं मिलेगा। तो इसलिए यहाँ पर आपको अपना पैन नंबर जरूर दर्ज करना चाहिए, जिससे आप, जिससे आपके आगे फॉर्म भरने में और सत्यापन होने में कोई भी परेशानी ना हो। उसके बाद सोलहवें नंबर पे है, क्या आवेदिका के परिवार का कोई भी सदस्य भारत सरकार अथवा राज्य सरकार के शासकीय विभाग उपक्रमण मंडल में स्थायी निकाय में अस्थायी, स्थायी, संविदा पदों पर कार्यरत हैं, प्रथम, द्वितीय, तृतीय अधिकारी कर्मचारी हैं। तो अगर यहाँ पर आपके परिवार का कोई भी सदस्य शासकीय कर्मचारी है, अस्थायी हो चाहे संविदा में हो, चाहे प्रथम वर्ग, द्वितीय वर्ग, तृतीय वर्ग, किसी भी अधिकारी या कर्मचारी हैं, तो इसकी योजना का लाभ आपको नहीं मिलेगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, यहाँ पर अगर आप हाँ कर दे तो आपको नहीं मिलेगा, नहीं करना है आप अगर आपके परिवार में कोई भी शासकीय कर्मचारी नहीं है। उसके बाद आपका सत्रह नंबर में आता है, क्या आवेदिका ऐसी पेंशन भोगी है जो मासिक पेंशन प्राप्त करती है। तो बहुत सारी महिलाएं मासिक पेंशन प्राप्त करती है, तो यहाँ पर आपको हाँ लिखना है अगर आप पेंशन प्राप्त करते हैं। अगर आप नहीं करते हैं तो आपको सीधा नहीं में टिक कर देना है। उसके बाद अठारहवें नंबर पे आता है, क्या आवेदिका के परिवार का कोई भी सदस्य वर्तमान में भूतपूर्व सांसद, विधायक, भारतीय सरकार का कोई भी निगम, मंडल बोर्ड की कोई अध्यक्ष, उपाध्यक्ष है तो जी, तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन में हाँ या नहीं में उत्तर देना है। अगर आपके पास इस तरह के कोई भी विधायक या पूर्व विधायक, सांसद आपके परिवार से हैं तो यहाँ पर आपको नहीं में टिक करना है। अगर है तो हाँ में टिक करना है, नहीं है तो नहीं में टिक करना है। तो उन्नीसवें नंबर पे आप देख सकते हैं, क्या आवेदिका स्वयं अथवा उसका परिवार आयकर दाता है। तो यहाँ पर अगर परिवार का जो तात्पर्य यहाँ पर बताया जा रहा है वो पति पत्नी दोनों में से या फिर कोई आश्रित बच्चे जो आयकर भरते हैं, तो यहाँ पर अगर भरते हैं तो हाँ में टिक करना है, नहीं करते हैं तो नहीं में टिक करना है। और यहाँ पर नीचे आपको आ जाना है, यहाँ पर दिखा हुआ है कि आप जो जो दस्तावेज आप उसके बाद जो भी दस्तावेज आप प्रस्तुत कर रहे हैं, मतलब जो भी आप इस फॉर्म के साथ जमा कर रहे हैं उसके बारे में यहाँ पर आपको लिखना है, टिक करना है आपको, जैसे कि जन्म तिथि के सत्यापन हेतु संलग्न दस्तावेज। तो यहाँ पर मैंने जैसे बताया पैन कार्ड आपको जमा करना है, पैन कार्ड नहीं है तो आप टीसी जमा कर सकते हैं स्कूल का, या फिर आपके पास दसवीं का जो अंक सूची है वो जमा कर सकते हैं, परिचय पत्र जमा कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस जमा कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपके पास निवास संबंधी अगर कोई प्रमाण पत्र तो वो जमा कर सकते हैं, तो आप टिक लगा सकते हैं, नहीं है तो आप टिक मत लगाइए। तो जैसे मैंने यहाँ पर एक डेमो बताने के लिए आपको यहाँ पर लिखा हुआ है, तो राशन कार्ड जैसे सभी के पास है, जन्म तिथि का प्रमाण पत्र सभी के पास मिल जाएगा, आवेदिका का आधार कार्ड आसानी से मिल जाएगा। अगर आपके पास विवाह प्रमाण पत्र नहीं है तो आप यहाँ पर टिक नहीं लगाएंगे और इसके स्थान पर आपको क्या करना है, जो एक स्व घोषणा प्रमाण पत्र है उसको प्रस्तुत करना है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं। तो जैसा कि पता है आपको विवाह प्रमाण पत्र की जगह पे आपको स्व घोषणा प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना है, तो उसको आप अगर चाहे तो यहाँ पर टिक लगा सकते हैं। उसके बाद देख सकते हैं विधवा होने की स्थिति में पति का मृत्यु प्रमाण पत्र। उसके बाद देख सकते हैं विधवा होने की स्थिति में पति का मृत्यु प्रमाण पत्र। अगर महिला विधवा है तो यहाँ पर आपको मृत्यु प्रमाण पत्र जरूर यहाँ पर दर्ज करना चाहिए और यहाँ पर आपको टिक लगाना है, अगर नहीं है तो यहाँ पर टिक ना लगाएं। उसके बाद है आवेदिका के पति का पैन कार्ड, तो आवेदिका का पति का पैन कार्ड आपको जरूर से जरूर देना चाहिए। उसके बाद आवेदिका के पति का आधार कार्ड, तो इसको भी आपको जरूर संलग्न करना चाहिए। उसके बाद अगर कोई महिला तलाकशुदा है तो यहाँ पर आपको टिक करना है, अगर नहीं है तो नहीं करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आवेदिका के हस्ताक्षर के स्थान पर आपको सिग्नेचर कर देना है। उसके बाद आपको पते में अपने गांव का नाम, नगर का नाम या फिर शहर का नाम लिख सकते हैं। उसके बाद दिनांक में आप जिस भी दिनांक में फॉर्म जमा कर रहे हैं उस दिनांक को यहाँ पर आपको लिखना है।
तो इस तरह से आप फॉर्म को भर सकते हैं। तो मैं इस डेमो फॉर्म को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूं, जिसको आप डाउनलोड करके देख सकते हैं और उसी तरह से फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए और लोगों को मदद कीजिए फॉर्म भरने में, ताकि इस योजना का लाभ सभी लोगों को मिल सके। और अगर आपको कोई भी तरह की परेशानी है इस फॉर्म को भरने के लिए तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं और बता सकते हैं और अपना सवाल पूछ सकते हैं। धन्यवाद।